नमस्कार, Today's GK प्रोग्राम में आपका स्वागत है। इस नई पहल के जरिए हम रोज की खबरों में से कुछ सवाल बनाएंगे और उन्हें यहाँ डिस्कस करेंगे। ये वैसे सवाल होंगे जो UPSC में कई बार सीधे पूछ लिए जाते हैं या फिर कथन के रूप में पूछे जाते हैं। इसके अलावा state PCS, IAS, SSC, bank PO, railway, UGC NET, CDS, CAPF और एनडीए जैसी परीक्षाओं में ये सीधे-सीधे सवाल पूछ लिए जाते हैं। तो आज के सेशन की शुरुआत करते हैं कल के प्रैक्टिस क्वेश्चन से। कल हमने आपसे पूछा था, यूक्रेन में हुए राष्ट्रपति चुनाव में निम्नलिखित में से कौन विजयी हुए हैं? Option A Volodymyr Zelensky, B Petro Poroshenko, C Abdelkader Bensalah या ऑप्शन डी जोमार्ट तोकायेव। हाल ही में यूक्रेन में राष्ट्रपति पद के लिए चुनाव आयोजित हुए थे। इसमें वोलोदिमीर जेलेंस्की ने जीत हासिल की है। जेलेंस्की ने पोरोशेंको को हराकर तिहत्तर फीसदी वोट हासिल किए थे। अब बात करते हैं यूक्रेन की भौगोलिक स्थिति की। यूक्रेन यूरोप के पूर्वी हिस्से में स्थित एक देश है। इसकी राजधानी कीव है। यूक्रेन की सीमा रूस, Belarus, Poland, Slovakia, Hungary, Romania और माल्डोवा से लगती है। इसके दक्षिण में ब्लैक सी और सी ऑफ अजोव हैं। कर्च जलसंधि ब्लैक सी को सी ऑफ एजोव से जोड़ती है। तो कल के प्रैक्टिस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए वोलोदिमीर जेलेंस्की। आज के सेशन का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में निम्नलिखित में से किसने दुनिया भर में पहले 5G कम्युनिकेशन नेटवर्क की लॉन्चिंग की है? Option A Huawei Technologies, B Apple, C IBM या D Cisco Systems. Huawei announces world's first 5G hardware for automotive industry. चीन के हुआवेई टेक्नोलॉजीज ने दुनिया भर में पहले 5G कम्युनिकेशन नेटवर्क की लॉन्चिंग की है। हुआवेई ने बताया कि M H five thousand module जनवरी में लॉन्च किए गए बालोंग 5000 5G चिप पर आधारित है। इसी चिप के आधार पर हुआवेई ने तीव्र गति और अच्छी गुणवत्ता वाला 5G कम्युनिकेशन नेटवर्क तैयार किया है। इसने शंघाई ऑटो शो में इसकी लॉन्चिंग की। तो क्वेश्चन नंबर वन का सही आंसर होगा ऑप्शन ए हुआवेई टेक्नोलॉजीज।
ऑप्शंस में दी गई अन्य कंपनियां एप्पल, आईबीएम, सिस्को सिस्टम्स भी इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी से जुड़ी प्रसिद्ध कंपनियां हैं। Question number two, badminton Asia championship का आयोजन कहाँ शुरू हुआ है? A Zhejiang, B Bhubaneswar, C Wuhan या ऑप्शन डी नई दिल्ली। बैडमिंटन एशिया चैंपियनशिप का आयोजन चीन के वुहान में शुरू हुआ है। भारत की तरफ से महिला खिलाड़ी पीवी सिंधु और साइना नेहवाल और पुरुष खिलाड़ी किदाम्बी श्रीकांत तथा समीर वर्मा इस आयोजन में हिस्सा लेंगे। पिछले साल साइना नेहवाल और एच एस प्रणॉय ने इस प्रतियोगिता में कांस्य पदक जीता था। बात अगर बैडमिंटन एशिया की करें तो यह बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन के तहत एशिया में बैडमिंटन की गवर्निंग बॉडी है। बैडमिंटन एशिया में पूरे एशिया के पांच उपक्षेत्रों में से कुल 43 मेंबर एसोसिएशंस की भागीदारी है और ये पांच उपक्षेत्र हैं East Asia, Central Asia, South East Asia, South Asia और वेस्ट एशिया। तो क्वेश्चन नंबर टू का सही आंसर होगा option C Wuhan. Question number three, निम्नलिखित में से किन भारतीय खिलाड़ियों का संबंध बॉक्सिंग से है? एक अमित पंघल, दो कविंदर सिंह बिष्ट, तीन सोनिया चहल। अब आपको बताना है कि इन तीनों खिलाड़ियों में से किनका संबंध बॉक्सिंग से है। ऑप्शन ए केवल एक और दो, बी केवल दो और तीन, सी केवल एक और तीन या डी एक दो और तीन। थाईलैंड के बैंकॉक में चल रहे एशियाई बॉक्सिंग चैंपियनशिप में भारत के अमित पंघल, कविंदर सिंह बिष्ट और सोनिया चहल हिस्सा ले रहे हैं। इसके अलावा शिव थापा और सरिता देवी भी इस चैंपियनशिप में भागीदारी कर रही हैं। शुरुआती मुकाबले में अमित पंघल ने बावन किलोग्राम वर्ग में ओलंपिक स्वर्ण पदक विजेता हसन बॉय दसमातोव को हराकर सेमीफाइनल में प्रवेश किया है। वहीं कविंदर सिंह बिष्ट ने छप्पन किलोग्राम वर्ग में विश्व चैंपियन कैरात येरालियेव को हराकर सेमीफाइनल में प्रवेश किया है। इसी प्रकार सोनिया चहल ने कोरिया की जो सोनवा को हराया है। क्वेश्चन नंबर थ्री का सही आंसर होगा ऑप्शन डी एक दो और तीन, यानी ये सभी खिलाड़ी बॉक्सिंग से संबंधित हैं। Question number four, Hope probe mission का संबंध किस देश से है? ऑप्शन ए सऊदी अरब, बी संयुक्त अरब अमीरात, सी थाईलैंड या डी ओमान।
जल्द ही संयुक्त अरब अमीरात का होप प्रोब मिशन मंगल ग्रह पर जाएगा। संयुक्त अरब अमीरात स्पेस एजेंसी और मोहम्मद बिन राशिद स्पेस सेंटर ने घोषणा की है कि इस मिशन का लगभग पचासी फीसदी काम पूरा हो चुका है। इस मिशन के जुलाई 2020 में लॉन्च होने की संभावना व्यक्त की गई है। तो क्वेश्चन नंबर फोर का सही आंसर होगा ऑप्शन बी, संयुक्त अरब अमीरात। क्वेश्चन नंबर फाइव, हाल ही में आंध्र प्रदेश के Krishna estuary mangrove red snapper का वाणिज्यिक उत्पादन शुरू किया गया है। यह निम्नलिखित में से क्या है? ऑप्शन ए, आम की एक प्रजाति, बी, मछली की एक प्रजाति, सी, धान की एक प्रजाति या ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं। हाल ही में आंध्र प्रदेश के कृष्णा एस्चुरी में मैंग्रोव रेड स्नैपर नामक मछली की एक प्रजाति का वाणिज्यिक उत्पादन शुरू किया गया है। माना जा रहा है यह मछली वन्नामेई मछली का स्थान ले सकती है। दरअसल वन्नामेई मछली में व्हाइट स्पॉट वायरस का बड़ी मात्रा में संक्रमण होने से ब्रैकिश वाटर एक्वाकल्चर यानी लवणीय जल आधारित मत्स्यन में दिक्कतें आ रही थीं। Central marine fisheries research institute के वैज्ञानिकों ने कुछ साल पहले ही रेड स्नैपर के वाणिज्यिक उत्पादन के मकसद से शोध शुरू किया था। आपको बता दें कि मैंग्रोव रेड स्नैपर को आईयूसीएन रेड लिस्ट में लीस्ट कंसर्न कैटेगरी में रखा गया है। क्वेश्चन नंबर फाइव का सही आंसर है ऑप्शन बी, मछली की एक प्रजाति। क्वेश्चन नंबर सिक्स, बीते दिनों जारी स्टार्टअप इकोसिस्टम रैंकिंग में भारत को कौन सा स्थान मिला है? ए सत्रहवां, बी सैंतीसवां, सी सैंतालीसवां या ऑप्शन डी सड़सठवां। स्टार्टअप ब्लिंक ने स्टार्टअप इकोसिस्टम रैंकिंग 2019 जारी की है। इसमें भारत को सत्रहवें पायदान पर रखा गया है। आपको बता दें कि पिछले साल के मुकाबले इस साल भारत को 20 पायदान का फायदा मिला है। 2018 में भारत को सैंतीसवें पायदान पर रखा गया था। यह सूची 100 देशों के 1000 शहरों पर विचार करके तैयार की गई है। इसमें पहले स्थान पर अमेरिका, दूसरे स्थान पर यूनाइटेड किंगडम और तीसरे पायदान पर कनाडा को जगह मिली है। पिछले साल भी इन तीनों देशों को यही रैंकिंग मिली थी। ये रैंकिंग तीन संकेतकों के आधार पर तय की जाती है। पहला, नए स्टार्टअप्स, दूसरा, फंडिंग और तीसरा, देश में निवेशकों की संख्या। इस रिपोर्ट में भारत के तीन शहर मसलन बंगलुरु, दिल्ली और मुंबई को स्टार्टअप इकोसिस्टम के लिहाज से शीर्ष शहर माना गया है। क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही आंसर होगा ऑप्शन ए, सत्रहवां स्थान। क्वेश्चन नंबर सेवन, अमेरिका के विशेष प्रतिनिधि जालमे खलीलजाद भारत की यात्रा पर आने वाले हैं। भारत आने का उनका प्रयोजन क्या है?
ऑप्शन ए, भारत पाक सीमा विवाद में मध्यस्थता का प्रयास। बी, भारत चीन सीमा विवाद में मध्यस्थता का प्रयास। सी, भारत अमेरिका व्यापार में सहयोग पर बल देना। डी, अफगान शांति वार्ता पर फोकस करना। अमेरिका के विशेष प्रतिनिधि जालमे खलीलजाद अफगान शांति वार्ता पर सुलह के लिए भारत का दौरा करने वाले हैं। खलीलजाद की यात्रा में भारत के अलावा अन्य पाँच देश अफगानिस्तान, पाकिस्तान, कतर, रूस और यूनाइटेड किंगडम भी शामिल हैं। उनकी यह छह दिवसीय यात्रा 21 अप्रैल से 11 मई तक चलने वाली है। यह यात्रा अफगानिस्तान में अमेरिका के 17 साल के युद्ध के खात्मे के लिए राजनीतिक समाधान का रास्ता सरल करने की कोशिशों का हिस्सा है। 2001 में अफगानिस्तान में तालिबान, अलकायदा और इनके सहयोगी संगठन और नाटो की सेना के बीच युद्ध शुरू हुआ था। 2001 में वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर हुए आतंकी हमले के बाद ओसामा बिन लादेन और इस्लामी चरमपंथियों के खात्मे की मंशा से अमेरिका ने यह युद्ध शुरू किया था। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का सही आंसर होगा ऑप्शन डी, अफगान शांति वार्ता पर फोकस करना। क्वेश्चन नंबर एट, भारतीय नौसेना कमांडर्स का पहला सम्मेलन कहाँ आयोजित हो रहा है? A Visakhapatnam, B Kolkata, C New Delhi या ऑप्शन डी कोच्चि। आज से यानी 23 अप्रैल से 25 अप्रैल के बीच भारतीय नौसेना कमांडर्स का पहला सम्मेलन नई दिल्ली में आयोजित किया जा रहा है। यह कॉन्फ्रेंस नौसेना कमांडर्स के बीच संवाद के लिए शीर्ष फोरम है। इस सम्मेलन में रक्षा मंत्री भी भाग लेंगी। इस सम्मेलन के चर्चा के केंद्र में नई क्षमताओं को हासिल करना, नई तकनीकों मसलन बिग डेटा एनालिसिस और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के इस्तेमाल को बढ़ावा देने जैसे मुद्दे शामिल हैं। क्वेश्चन नंबर एट का सही आंसर होगा ऑप्शन सी, नई दिल्ली। क्वेश्चन नंबर नाइन, चिकित्सा के परंपरागत प्रणाली क्षेत्र में शोध और शिक्षा में सहयोग करने और इसे आधुनिक विज्ञान के साथ जोड़ने के उद्देश्य से आयुष मंत्रालय ने निम्नलिखित में से किसके साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? Option A ISRO, B CSIR, C राष्ट्रीय जैव सूचना केंद्र, D Tata Institute of Fundamental Research. AYUSH मंत्रालय ने Council of Scientific and Industrial Research यानी सीएसआईआर के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। यह समझौता चिकित्सा के परंपरागत प्रणाली क्षेत्र में शोध और शिक्षा में सहयोग करने के लिए किया गया है। साथ ही इसे आधुनिक विज्ञान के साथ जोड़ना भी इस समझौते का मकसद है। आपको बता दें कि सीएसआईआर देश में रिसर्च एंड डेवलपमेंट को बढ़ावा देने वाली संस्था है। सीएसआईआर छात्रों में शोध को बढ़ावा देने के लिए कई कार्यक्रम भी चला रहा है। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का सही आंसर होगा option B CSIR.
Question number ten, alliance of religions for community security की स्थापना कब हुई थी? ए 2015, बी 2016, सी 2017, D 2018। Alliance of religions community security ने श्रीलंका के कोलंबो में हुए आतंकी हमले पर दुख जताया है। अलायंस ने इस तरह की हिंसा और आतंकवाद को नकारते हुए सभी धर्मों के एक साथ खड़े होने पर जोर दिया है। Alliance of religions community security का गठन 2017 में रोम में आयोजित हुई अंतर्राष्ट्रीय कॉन्फ्रेंस के दौरान हुआ था। इसका विचार तब आया था जब कॉन्फ्रेंस में यूएई द्वारा दुनिया के धार्मिक नेताओं के फोरम की मेजबानी का प्रस्ताव किया गया था। अगर बात श्रीलंका की करें तो यह हिंद महासागर में स्थित एक द्वीपीय देश है। यह मालदीव और भारत के साथ अपनी समुद्री सीमा साझा करता है। यह पाक जलसंधि द्वारा प्रायद्वीपीय भारत से अलग होता है। श्रीलंका की राजधानी श्री जयवर्धनेपुरा कोट्टे है। तो क्वेश्चन नंबर टेन का सही आंसर होगा ऑप्शन सी 2017। अब आज का प्रैक्टिस क्वेश्चन देख लेते हैं। आज का प्रैक्टिस क्वेश्चन है, हाल ही में वैज्ञानिकों ने निम्नलिखित में से कहां पर समुद्री कचरे का पता लगाने के लिए यूरोपियन उपग्रह का इस्तेमाल किया है? ए काला सागर, बी कैस्पियन सागर, सी एजियन सागर या डी अजोव सागर। आप आज के प्रैक्टिस क्वेश्चन का जवाब कमेंट बॉक्स में देना ना भूलें। कल इस सवाल के सही जवाब और कुछ नए सवालों के साथ हम फिर से हाजिर होंगे। तब तक के लिए नमस्कार।